इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के मैनेजिंग डायरेक्टर ने यह साफ साफ कह दिया है कि हम एक ग्लोबल recession की तरफ जा रहे हैं और उन्होंने पॉलिसी मेकर्स को भी ये कह दिया है कि इससे निपटने की तैयारी कर लो। आईएमएफ अब ये कह रहा है कि वो अपने 2023 ग्लोबल ग्रोथ रेट को कम करेगा, जो कि ऑलरेडी 2.9% पर ही था। यानी कि आईएमएफ ये साल चौथी बार अपने ग्लोबल ग्रोथ रेट को कम कर रहा है, यानी कि 2.9% से 2.5% पर लाके खड़ा कर दिया है। यानी कि 2023 में अगर कि हम किसी भी शेयर मार्केट में सौ रुपये लगाते हैं तो हमको 2.5% का ही रिटर्न मिलेगा, यानी कि सौ रुपये में सिर्फ ढाई रुपये ही हमको रिटर्न मिलेगा, जो कि इन्फ्लेशन को भी बीट नहीं कर पाएगा। आजकल का इन्फ्लेशन 6 से 7% तक बढ़ गया है, जो कि एक बहुत ज़्यादा है और हमारा ग्लोबल ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा कम है। यूएन का एक नया रिपोर्ट आया, उसमें ये लिखा था कि एडवांस इकोनॉमी अब पूरी दुनिया को एक recession की तरफ ढकेल रहा है और ये जो recession आने वाला है वो 2008 के ग्लोबल क्राइसिस से और 2020 के कोविड के ग्लोबल क्राइसिस से भी ज़्यादा बड़ा और ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, क्योंकि दुनिया की जो बड़ी-बड़ी इकोनॉमी है, जो मेजर इकोनॉमी है, USA, China, Europe zone की सारी कंट्रियां, वो अब धीमी पड़ रही हैं। पर क्यों धीमी पड़ रही हैं, जानते हैं इस वीडियो में वन बाय वन सभी मेजर इकोनॉमी के बारे में। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं knowledge india tv. यूएस में सब कुछ ठीक चल रहा था। कुछ समय पहले ही उनके यहाँ पे संकेत आने लगे थे कि भैया इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, इसको कंट्रोल कर लो। लेकिन यूएस गवर्नमेंट और यूएस के लोगों ने इसको कुछ ज़्यादा सीरियस नहीं लिया। उनको लगा कि कुछ टाइम के लिए शायद इसके बाद चला जाएगा। लेकिन जब उनको पता चला कि इन्फ्लेशन एकदम हाई पहुंच गया है तो उन्होंने इंटरेस्ट रेट को एकदम हाई कर दिया, जो कि 35 साल के अपने एकदम पीक पर है। तो इन्फ्लेशन अभी भी वहाँ पे गर्मा गर्म है, इन्फ्लेशन अभी भी कंट्रोल नहीं हुआ है, जिसकी वजह से ये अनुमान लगाया जा रहा है कि वो इंटरेस्ट रेट को और हाई करेंगे। इंटरेस्ट रेट हाई करने का मतलब क्या है, क्या होगा इससे, असर क्या होगा? असर ये होगा कि वहाँ पे business, startup, affordability, bank loan लेना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल पड़ जाएगा। और अभी भी बड़ी-बड़ी रिपोर्ट्स की माने तो यूएस इतनी बुरी हालत में अभी भी नहीं है, जिसकी वजह से उसको अभी भी तैयारी कर लेनी चाहिए। अभी से तैयार रहेंगे तो उनको ज़्यादा आगे प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर हम डो जोन्स यानी कि यूएस के सेंसेक्स की बात करें तो वो अपने पिछले 2 साल पर आ गई, यानी कि जहाँ पर वो 2 साल पहले थी वहीं पर वो अभी आकर खड़ी है। वहाँ के डो जोन्स यानी सेंसेक्स को तो मालूम पड़ गया है कि महंगाई आने वाली है, नौकरियां जाने वाली है, भैया अब तो सुधर जाओ।
और अगर के डो जॉन्स यानी यूएस का सेंसेक्स अगर के नीचे गिरा तो दुनिया की सारी शेयर मार्केट नीचे गिरेंगी, क्योंकि यूएस एक बहुत बड़ा इकोनॉमी है। अगर कि वो नीचे गिरेगा तो उसका इफेक्ट दुनिया पर तो पड़ेगा ही। अब अगर यूरोप की बात करें तो यूरोप में भी सब ठीक चल रहा था, सारी कंट्रियां खुश थी। जर्मनी और फ्रांस ने यहाँ तक कि ऐलान कर दिया कि वो अपने न्यूक्लियर पावर प्लांट को बंद कर देंगी, क्योंकि उनको जब रसिया से पावर प्लांट मिल ही रहा है, गैस मिल ही रहा है, तो उनको अपना खोलने की क्या ज़रूरत है, जिसकी वजह से पूरा यूरोप रसिया के गैस पे डिपेंडेंट हो गया। अगर कि एक रिपोर्ट की माने तो पूरा यूरोप जो है वो 40% अपने गैस का ज़रूरियात रसिया से ही करता है। और उधर रसिया भी बोले, ओ भैया तुम तो हमारे ऊपर डिपेंडेंट हो, इसका मतलब मैं जो भी करूँ तुम्हारे साथ कर सकता हूँ, और तुमने कुछ बोला तो मैं अपना गैस का कनेक्शन बंद कर दूंगा। और आखिर हुआ भी वही, जब रसिया ने यूक्रेन पर वॉर किया तो सारी यूरोपियन कंट्री बोलने लगी, तो रसिया बोले चुप हो जाओ वरना गैस कनेक्शन काट दूंगा। लेकिन यूरोपियन कंट्री चुप नहीं हुई और रसिया ने सच में अपना गैस कनेक्शन काट दिया, जिसकी वजह से पूरे यूरोप में इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट जो है कि वो 10 गुना बढ़ गया। और जब इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट ही 10 गुना बढ़ गया है तो वहाँ के लोग खाएंगे क्या, बिजनेस कैसे करेंगे, स्टार्टअप कैसे करेंगे, बड़ी बड़ी मशीनें कैसे चलाएंगे, जिसकी वजह से वहाँ की इकोनॉमी अचानक से नीचे आ गई। आज यूरोप का हर देश recession की तरफ जा रहा है। जर्मनी ने तो इसको एक्सेप्ट कर लिया कि 2023 में recession आ रहा है और हमें तैयार भी रहना चाहिए, और जी ट्वेंटी देशों ने भी मान लिया कि भैया recession तो आ रहा है, जर्मनी सही बोल रहा है, बच के रहो। और भैया ठंडी भी आने वाली है, अगर के रसिया ने गैस कनेक्शन चालू नहीं किया, एनर्जी वॉर विथ रसिया ख़त्म नहीं हुआ तो लोग तो ठंडी में कांप कांप के मरेंगे। सभी यूरोपियन कंट्री को मालूम पड़ गया कि बहुत बड़ा recession आने वाला है, बच के रहना चाहिए इससे हमें। यही एक वजह है जिसकी वजह से यूके की हालत इतनी ख़राब है कि वहाँ पे एक साल में तीन तीन प्राइम मिनिस्टर बदल गए। इसके बारे में मैंने पूरा फुल डिटेल में वीडियो बनाया है ऋषि सुनक के बारे में, अगर कि आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप क्लिक करके देख सकते हैं। अब अगर के बात करें चाइना की, तो चाइना में जीरो कोविड पॉलिसी की वजह से वहाँ की इकोनॉमी तो पहले से ही टाइट है। अभी भी चाइना में कुछ सिटी कोविड की वजह से इफेक्टेड है, जिसकी वजह से मेड इन चाइना पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ रहा है। अगर के मेड इन चाइना ही नहीं चलेगा तो वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग कैसे होगा, और अगर के मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रहा है तो वहाँ पे इकोनॉमी का क्या हालत होगा। जब चाइना पर कोविड आया और सभी सामानों पर रोक लगाई गई तो सामान बाहर गए नहीं, जिसकी वजह से सारी कंपनियां सारी कंपनियों की मैन्युफैक्चरिंग हब हुआ करता था चाइना, जिसकी वजह से सारी कंपनियों को लगने लगा कि भैया एक देश के ऊपर डिपेंडेंट रहना कितना भारी पड़ सकता है। जिसके बाद सारी कंपनियां और सारे देशों को लगा कि चाइना पर तो इतना निर्भर नहीं रह सकते, इसलिए उन्होंने चाइना प्लस वन की पॉलिसी लाई। इसमें होगा ये कि चाइना पर तो निर्भर रहेंगे लेकिन साथ में दूसरी देशों पर भी निर्भर रहना पड़ेगा, और अगर कि हम पूरी तरह से चाइना पर निर्भर रहे तो ये हमें लेकर डूबेगा। चाइना में दूसरा प्रॉब्लम ये हुआ कि जब वहाँ पे कोविड आया तो कुछ घर, हाउसेस, कॉम्प्लेक्स अंडर कंस्ट्रक्शन थे, जिसकी वजह से उनको पैसा नहीं मिल पा रहा था, बंद कर दिया गया था पैसा देना। तो आज भी वहाँ पे अगर क्या आप देखेंगे तो 20 परसेंट हाउसेज कॉम्प्लेक्स वहाँ पे अंडर कंस्ट्रक्शन ही मिलेंगे आपको, जिसकी वजह से इकोनॉमी पर काफ़ी ज़्यादा असर देखने को मिल रहा है चाइना पे। और इन्हीं सब वजहों से चाइना का अगले साल ग्रोथ रेट चार परसेंट तक गिर सकता है, जो कि चाइना का 10 साल में सबसे कम होगा। अब अगर के बात करें इंडिया की, तो दुनिया की सारी इकोनॉमी की हवा टाइट है, तो क्या इससे हमें खुश होना चाहिए? अगर कि चाइना की इकोनॉमी टाइट है तो इससे तो हमें खुश होना ही चाहिए, लेकिन इतना भी खुश नहीं होना चाहिए। इंडिया जब पहले भी फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी था, तब भी, भी इंडिया में जॉब की बहुत ज़्यादा कमी थी। और जॉब क्यों नहीं थी, इसकी भी एक वजह है। जी हाँ है, जॉब इसलिए नहीं थी कि हमारे जो युवा है वो स्किल्ड फोर्स नहीं है, स्किल्ड आर्म फोर्स नहीं है, क्योंकि हमारी जो कंपनियों में जो सिखाया जाता है हमारी पढ़ाई में उससे थोड़ा अलग ही आता है। तो हमारे युवा जो होते हैं वो वो कंपनियों के हिसाब से अपने वर्क को डेवलप नहीं कर पाते, स्किल्ड नहीं होते, जिसकी वजह से जो बाहर की देश की कंपनियां होती हैं वो इंडिया में प्लांट लगाने से पहले सौ बार सोचती है कि यहाँ के युवाओं को कुछ ज़्यादा नॉलेज नहीं है, स्किल्ड नहीं है, तो यहाँ पे प्लांट लगाए या ना लगाए, जिसकी वजह से जॉब की काफ़ी ज़्यादा महामारी पहले भी थी, अभी भी है और शायद ना रहे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। दुनिया में recession आ रहा है तो क्या हमारे भारत देश पे भी इसका असर पड़ेगा? आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। दुनिया में recession तो आ रही है, तो क्या इससे इंडिया पर भी असर होगा? तो इस पे global rating agency S and P कहती है कि दुनिया में recession तो आ रही है, लेकिन इंडिया पर इसका कोई असर नहीं होगा। recession अमेरिका और यूरोप जैसे बड़े बड़े महाद्वीपों पर आ रही है, इंडिया पर इसका कोई असर नहीं होगा। जब उनसे रीजन पूछा गया तो रीजन उन्होंने ये बताया कि इंडिया कपल्ड नहीं है दुनिया से, इंडिया डी कपल्ड है। अगर अगर के recession आया भी तो इंडिया इस recession को झेल लेगा। वहीं दूसरी तरफ जापानी ब्रोकरेज फर्म नोमुरा कह रही है कि ये जो इंडिया की ऑप्टिमिज्म है कि दुनिया recession से गुजरेगी और इंडिया को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो यह बहुत गलत है। और यह कहते हुए उन्होंने इंडिया का जीडीपी ग्रोथ रेट फोरकास्ट किया 2024 के लिए 5.2 परसेंट, जो कि हम 7 परसेंट प्लस की बात कर रहे हैं, तो हमारे लिए यह बहुत कम है। फिर उसके बाद इंडिया की तरफ से भी जो बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट थे उन्होंने पता किया तो उनको पता चला कि 2023 में तो आपका ग्रोथ रेट 7 परसेंट रहेगा नो डाउट, लेकिन उसके बाद आपका डाउनफॉल चालू हो जाएगा और आप 5.2 परसेंट पर आकर अटक जाएंगे। वहीं हम दूसरी तरफ कह रहे हैं कि हम 5 ट्रिलियन की इकोनॉमी बनेंगे, जो कि हमको 7 से 8 परसेंट की इकोनॉमी ग्रोथ तो रखना ही चाहिए, लेकिन अगर कि हम 5.2 परसेंट पे आकर अटक जाएंगे तो यह बहुत गलत होगा इंडिया के साथ, क्योंकि ये ग्लोबल recession आ रहा है पूरी दुनिया में, तो यह थोड़ा मुश्किल लग रहा है। नो डाउट कि चाइना से लोगों की डिपेंडेंसी हटी है, इंडिया की तरफ लोगों की नज़र आई है, इंडिया को इससे थोड़ा फ़ायदा हुआ है। हम मैन्युफैक्चरिंग हब बन गए हैं, आत्मनिर्भर भारत बन रहे हैं, मेक इन इंडिया को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। हमारे देश अभी भी ग्रोथ रेट में अच्छा परफॉर्म कर रही है, लेकिन हम भी दुनिया से जुड़े हुए हैं, हम दुनिया से इतना अलग नहीं है। तो दुनिया अगर के recession से गुजरेगी तो यह भ्रम में ना रहे कि हमें कुछ नहीं होगा।
तो दोस्तों, ये था हमारा आज की वीडियो जिसमें हमने आपको बताया यूएस, चाइना, यूरोप और इंडिया की इकोनॉमी कहाँ पर है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।